परिचाए तुम इस सेल्फ में क्या ढूंड रहे हो? मेरी जीविज्ञान की किताब यहां नहीं है आज मेरे जीविज्ञान के टीचर ने बताया है कि कल जीविज्ञान का लिखे टेस्ट होगा तो तुम्हारे टेस्ट का विशय क्या है? कोशिका चक्र और कोशिका विभाजन किरप्या मेरी सहायता करो भाई ठीक है मैं तुम्हें कोशिका चक्र और कोशिका विभाजन की विभिन प्रावस्थाओं के बारे में बताता हूँ उत्देशे इस पार्ट के अंत में आप निम्र करने में सक्षम हो जाएंगे कोशिका चक्र की व्याख्या करना कोशिका चक्र की विभिन प्रवस्थाओं को समझना M प्रवस्था और इसकी विभिन अवस्थाओं के बारे में जानना सूत्री विभाजन के महत्व का वर्लन करना अर्थ सूत्री विभाजन और इसकी विभिन अवस्थाओं के बारे में जानना कोशिका चक्र क्या है? कोशिका जीवन की संदचनात्मक और कारियात्मक इकाई है सभी कोशिकाएं दो भागों में विभाजित होकर जनन करती हैं, जिसमें प्रतेक पैतरक कोशिका विभाजित होकर हर बार दो संतती कोशिकाओं को जन्म देती है। ये नव निर्मित संतती कोशिकाओं स्वयम वृध्धी और विभाजन कर सकती हैं, एक पैतरिक कोशिका और इसकी संतती वृध्धी और विभाजन के बाद एक नई कोशिकी ये जनसंख्या का निर्माण करती हैं, वह प्रक्रिया जिसके द्वारा कोशिकाओं पूर्व कोशिकाओं से उत्पन होती हैं. कोशिका विभाजन कहलाती हैं. वास्तों में ये एक बहुत महत्पूर्ण प्रक्रिया है और सभी जीविचीवों में पाई जाती हैं. कोशिका विभाजन के दौरान DNA प्रतीकृतिकरण और कोशिका वृध्धी भी होती है. अब आईए कोशिका चक्र के बारे में जाने घटनाओं का अनुक्रम जिसके द्वारा एक कोशिका अपने जीनोम का दुई गुणन कोशिका के अन्ने संघटकों का संशलेशन करती है और अंत में दू संतती कोशिकाओं में विभाजन करती है कोशिका चक्र कहलाता है आपको ये जानकर आश्चरे होगा कि प्रतिकृती गुण सूत्र यानी DNA कोशिका विभाजन के दौरान जटिल घटना क्रम के दौरा संतती केंद्रकों में वित्रित हो जाते हैं अब आईए कोशिका चक्र की प्रवस्थाओं के बारे में जानें कोशिका चक्र की प्रवस्थाएं कोशिका चक्र को दो मूल प्रवस्थाओं में विभाजित किया गया है अंत्रावस्था और M प्रवस्था या सूत्री विभाजन M प्रवस्था उस प्रवस्था को व्यक्ति करती हैं जब वास्तविक कोशिका विभाजन या सूत्री विभाजन होता है और अंत्रावस्था दो क्रमिक M प्रवस्थाओं के बीच की अवस्था को व्यक्त करती हैं। M प्रवस्था का आरंब केंद्रक विभाजन से होता है जो की संगत संतती गुण सूत्र के प्रतक्करण यानि केरियो काइनेसिस के सम्तुल्ले होता है और इसका अंत्रावस्था को विश्राम प्रवस्था भी कहते हैं। इस दोरान कोशिका करमबद्ध तरीके से कोशिका वृध्धी और डिने प्रतिक्रिति करण करके विभाजन के लिए तयार होती है। पहले आए अंत्रावस्था की विभिन अवस्थाओं के बारे में जाने। अंतरा अवस्था को आगे तीन प्रवस्थाओं में विभाजित किया गया है, जी एक प्रवस्था या गैप एक, एस प्रवस्था या संशिलेशन प्रवस्था, जी दो प्रवस्था या गैप दो, अब आईए प्रतेक के बारे में विस्तार से जाने, कोशिका चक्र की G1 प्रवस्था सूत्री विभाजन और DNA प्रतिकृति करण के आरंब के बीच अंतराल को प्रदशित करती है। G1 प्रवस्था के दौरान कोशिका उपाप चही रूप से सक्रिये होती है और निरंतर वृध्धी करती है लेकिन इसका DNA प्रतिकृति नहीं करता है। G2 प्रवस्था के दौरान सूत्री विभाजन के लिए प्रोटीन का संशिलेशन होता है जबकि कोशिका वृध्धी होती रहती है। कुछ कोशिकाएं जो आगे विभाजित नहीं होती हैं जी एक प्रवस्था से निकल कर निश्क्रिये अवस्था में पहुचाती हैं। जो कोशिका चक्र की शानत अवस्था यानि जी ओ कहलाती हैं। इस प्रवस्था में कोशिकाएं उपापचाई रूप से सक्रिये रहती हैं। लेकिन ये विभाजित नहीं होती हैं। इनका विभाजन जीव की अविशक्ता के अनुसार होता है। मुलियांकन आगे बढ़ने से पहले आईए जाने कि आपने कितना सीखा। जही विकल्ब को उठा कर उसके संगच स्थान पर रखें। M प्रवस्था और इसकी अवस्थाएं। M प्रवस्था सूत्री विभाजन भी कहलाती है। जूंकि जनक और संतती कोशिकाओं में गुण सूत्रों की संख्या पराबर होती है। इसलिए ये सम विभाजन भी कहलाती है। सूत्री विभाजन को निमनलिकिद चार अवस्थाओं में विभाजित किया गया है। पून अवस्था, मध्यावस्था, पश्चावस्था और अंत्यावस्था। आईए इनके बारे में विस्तार से जाने। पून अवस्था, सूत्री विभाजन की पहली अवस्था पूर्वावस्था है। ये अंत्रावस्था के S और G दू प्रावस्था के बात की अवस्था है। S और G दो प्रावस्था में नई DNA अणूं बनते हैं और आपस में गुंते होने के कारण स्पष्ट नहीं होते हैं। पूर्वा वस्था के पून होने के दौरान जो महद पून घटनाएं होती हैं, उनकी निम्न विशेष्टाइं हैं। गुंसूत्री द्रव्वे संगनित होकर ठोस समसूत्री गुंसूत्र बन जाता है। गुंसूत्र दो अर्थ गुंसूत्रों का बना होता है, जो आपस में सेंट्रो मियर यानि गुंसूत्र बिंदु से जुड़े रहते हैं। समसूत्री तरकु, सुक्ष्मन नलेकाओं के जमावडे की प्रक्रिया आरंब हो जाती है। कोशिका द्रव्वे के ये प्रोटीन युक्त घटक इस प्रक्रिया में सहता करते हैं। एम प्रावस्था और इसकी अवस्थाएं। मध्यावस्था सूत्री विभाजन की दुईती अवस्था मध्यावस्था कहलाती है। इस अवस्था में मध्यावस्था गुंसूत्र दो संतती अर्थ गुंसूत्रों से बना होता है। जो आपस में गुण सूत्र बिंदू से जुड़े होते हैं। गुण सूत्र बिंदू की सतह परिस्थित छोटी बिंब के आकार की सनचना काइनेट कोर कहलाती है। ये सनचना तरकु तंतू के चुड़ने का स्थान है जो दूसरी ओर कोशिका के केंदर परिस्थित गुण सूत्रों से जुड़े होते हैं। मद्यावस्था में गुण सूत्रों के पंक्ति बद्ध होने का तल मद्यावस्था पट्टी का कहलाता है। मध्यावस्था की मुख्य विशेष्टाई हैं, तर्कु तंतु गुण सूत्र के काईनोट कोर से जुड़े रहते हैं। ये सूत्री विभाजन का तीसरा या अगला चरण है। पश्चावस्था के प्रारंभ में मध्यावस्था पट्टिका पराय प्रत्यक गुण सूत्र एक साथ अलग होने लगते हैं। और दो संतती अर्थ गुण सूत्र दो विप्रेत धुरुण की ओर जाने लगते हैं। इस अवस्था की मुक्य विशेश्टाएं हैं। गुण सूत्र बिंदू विखंडित होते हैं और अर्थ गुण सूत्र अलग होने लगते हैं। अर्थ गुण सूत्र विप्रीत धुरुण की ओर जाने लगते हैं। एम प्रावस्था और इसकी अवस्थाएं। अगली अवस्था अंतियावस्था है। ये निम्निलिकित मुक्य खटनाओं को दर्शाती है। गुण सूत्र विप्रीत तर्कु धुरुवों पर एकत्रित हो जाते हैं और उनकी प्रथक तत्व के रूप में पैचान समाप्थ हो जाती है। गुण सूत्र समुह के चारों ओर केंद्र कावरण का निर्मान हो जाता है। केंद्र का गौलजिकाय और अंतरद्रवेय जालिका का पुनण निर्मान हो जाता है। क्या आप चानते हैं कि सूत्री विप्राजन, दुई गुनित गुन्सूत्रों के संतती केंद्रकु यानि केंद्रक विप्राजन में सम्प्रिथकर्ण से ही समाप्थ नहीं होती। विभाजित हो जाती है, जो कोशिका द्रव्य विभाजन कहलाती है। सूत्री विभाजन का महत्व अब तक हमने सूत्री विभाजन की विभिन अवस्थाओं के बारे में जाना। अब आईए देखें कि सूत्री विभाजन का क्या महत्व है। सूत्री विभाजन का महत्व सूत्री विभाजन में साधन अर्तिया, समान आनुवन्शिक अव्यवाली दुई गुनित संतती कोशिकाएं बन्दी हैं। बहु कोशिके जीवों की विभाजन के कारण होती है। कोशिका विभाजन के परिणाम नुपात को बनाये रखे। सूत्री विभाजन का बहुत महतपून योगदान कोशिका की मर मत करना है। आधी चर्म की उपरी सतह की कोशिकाएं, आहार नाल की भीत्री सतह की कोशिकाएं और रुधिर कोशिकाएं निरंतर प्रतिस्थापित होती रहती हैं। विभज्य योति की उतकों, शीर्षस्थ एवं पार्श्विये कैम्बियम में सूत्री विभाजन के कारण पौधों में जीवन भर प्रिद्धी होती रहती है। मुलियांकन आगे बढ़ने से पहले आये जाने कि आपने कितना सीखा। सूत्री विभाजन की अवस्थाओं का उनकी संबंदित घटनाओं के साथ मिलान करें। अर्थ सूत्री विभाजन और इसकी अवस्थाएं। अब आईए अगले विशय अर्थात अर्थ सूत्री विभाजन पर आते हैं। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि लेंगिक जननद्वारा संतती के निर्मान में दो युकमकों का संलयन शामिल है। जिनमें आगुनित गुन सूत्रों का एक समू होता है। युकमक विशिष्ट दुई गुनित कोशिकाओं से दिर्मित होते हैं। ये विषिष्ट प्रकार का कोशिका विभाजन जिसके द्वारा बनने वाली आगुणित संतती कोशिकाओं में गुण सूत्रों की संख्या आधि हो जाती है। इस प्रकार का विभाजन अर्द सूत्री विभाजन कहलाता है। अर्द सूत्री विभाजन की मुख्य विशेष्टाएं निम्नवत हैं। अर्द सूत्री विभाजन में केंद्रक और कोशिका विभाजन के दो अनुक्रमिक चक्र शामिल होते हैं, जिसे अर्द सूत्री एक और अर्द सूत्री दो कहते हैं। लेकिन डीने प्रतीकृति करण का केवल एक चक्र पूम होता है। ऐस कवस्था में पैतरिक गुंचुत्रों के प्रतीकृति के साथ समान सम्तती अर्द गुंचुत्र बनने के बाद अर्द सुत्रि एक वस्था प्रहरंब होती है। अर्द सूत्री विभाजन में समजात गुण सूत्रों का युगलन एवं पुनर योजन होता है। अर्द सूत्री दो के अंध में चार अगुणित कोशिकाएं बन दी हैं। अर्द सूत्री विभाजन को निम्न अवस्थाओं में वर्गी क्रित किया गया है। पूर्वावस्था एक, मध्यावस्था एक, पश्चावस्था एक और अंत्यावस्था एक अर्द सूत्री एक के तहट आती हैं। जबकि पूर्वावस्था दो, मध्यावस्था दो, पश्चावस्था दो और अंत्यावस्था दो अर्द सूत्री दो के तहट आती हैं। अब आये प्रत्येक प्रावस्था का विस्तार से अध्यान करें। अर्द सूत्री विभाजन और इसकी अवस्थाएं। अर्द सूत्री एक की प्रतम अवस्था पूर्वावस्था एक है। ये सूत्री विभाजन की पूर्वावस्था की तुलना में बहुत लंबी और अधिक जटिल है। गुण सूत्रों के वैवाहार के आधार पर इसे आगे निम्ल पांच प्रवस्थाओं में उप विभाजित किया गया है। अर्थात तनुपट्टे, युग्मपट्टे, स्थूलपट्टे, दुईपट्टे और पारकती क्रम। तनुपट्टे, प्रकाश सुष्म दर्शी से देखने पर तनुपट्टे अवस्था के दौरान गुण सूत्र धीरे-धीरे सपश्च दिखाई देने लगते हैं। गुण सूत्र का संहानन तनुपट्टे अवस्था के दौरान जारी रहता है। इसके बाद पूर्वा अवस्था एक का दूतिय चरण प्रारंब होता है जिसे युग्मपट्ट कहते हैं इस अवस्था के दौरान गुण सूत्रों का युग्मन प्रारंब हो जाता है और इस प्रकार की संबधता को सूत्र युग्मन कहते हैं एसे युगमेद गुंसूत्र सम्जात गुंसूत्र कहलाते हैं। इस अवस्था का इलक्टोन सूक्षम लेखी ये दरशाता है कि गुंसूत्र सूत्र युगमन के साथ एक जटल सनचना का निरमान होता है जिसे सनेप्टो निमल सम्मिश्र कहते हैं। हाला कि वे अगली अवस्था में अधिक स्पष्ट दिखाई देते हैं। विनमय दो समझात गुण सूत्रों के बीच अनुवन्शिक पदार्थों का आधान प्रदान है। दिखाई पड़ते हैं। स्थूल पट्ट अवस्था के बाद दुईपट अवस्था आती है। दुईपट अवस्था की शुरुवात की पहचान सिनेप्टो नीमल सम्मिश्र के विक्ठन से होती है। अर्द सूत्री विभाचन और इसकी अवस्थाएं। पूर्वा वस्था एक पून होने के बाद मध्य अवस्था एक आती है। इस अवस्था में युगली गुण सूत्र मध्यरेखा पटिका पर वैवस्थित हो जाते हैं। विप्डी धृवों के तरकू की सूक्ष्मन न लिकाएं समझात गुण सूत्र के जोडों से जुड़ जाती है। पुच्चा वस्था एक अगली अवस्था है। इस अवस्था में समझात गुण सूत्र अलग हो जाते हैं। जबकि संतती अर्द गुण सूत्र गुण सूत्र बिंदू से जुड़े रहते हैं। पश्च अवस्था एक के बाद अंतिय अवस्था एक आती है। इस अवस्था में केंद्रक कला और केंद्र का पुना इसपश्ठो होने लगते हैं। कोशिका द्रवे विभाजन शुरू हो जाता है और ये कोशिका दुइक कहलाता है। यद्दपी बहुत से मामलों में गुण सूत्र का कुछ चित्राव हो जाता है। वे अंत्रावस्था केंद्रक की पूर्टिया फैली अवस्था तक नहीं पहुंचते हैं। दो अर्ध सूत्री विभाजन के बीच की अवस्था अंत्राल अवस्था कहलाती है। और ये समानिता कम समय के लिए होती है। अंत्राल अवस्था के बाद पूर्वा अवस्था दो आती है। अर्ध सूत्री विभाजन और इसकी अवस्थाएं। अर्द सूत्री विभाजन दो समानता गुण सूत्र के पून लब्बा होने से पहले कोशिका त्रव्वे विभाजन के ततकाल बाद प्रारंब होती है। अर्द सूत्री विभाजन एक के विप्रीत, अर्द सूत्री विभाजन दो समाने सूत्री विभाजन के समान होता है. पूर्वा वस्था दो के अंत तक केंद्रक झिल्ली अध्रिश्य हो जाती है. गुण सूत्र पुना संगनित हो जाते हैं. पूर्वा वस्था दो के बाद मद्या वस्था दो आती है। इस अवस्था में गुण सूत्र मध्यांश पर पंक्ति बद्ध हो जाते हैं और तरकों की विपरीत ध्रुवों की सुक्ष्म नलिकाएं संतती अर्थ गुण सूत्र के काइनेट कोर से चिपक जाती हैं। सूत्री विभाजन के समान मद्या वस्था दो के बाद पश्चा वस्था दो आती है। पश्चा वस्था दो प्रतेक गुण सूत्र के गुण सूत्र बिंदु के तत्काल अलग होने से शुरू होती है और गुण सूत्र कोशिका के विपरीत ध्रुवों की ओर चली जाती है। अर्द सूत्री विभाजन की अंतिम अवस्था अंतियावस्था दो है। इस अवस्था में गुण सूत्रों के दो समू एक बार पुना एक केंद्र कावरण में बंध हो जाते हैं। कोशिका द्रवे विभाजन के बाद चार आगुणित संतती कोशिकाओं का चतुष्टे बन अर्द सूत्री विभाजन दो के विभिन चरणों के बारे में सीखा। अब आईए जाने कि अर्द सूत्री विभाजन का क्या महत्व है। अर्द सूत्री विभाजन वो क्रिया है जिसके द्वारा लेंकिक जनन करने वाले जीवों की प्रत्यक जाती में विशिष्ट उड़ाभाशी प्रक्रिया के परिणाम सरूप गुन-सूत्रो-संख्या आधी हो जाती है। इसके द्वारा जीवधारियों की जनसंख्या में एक पीड़ी से दूसरी पीड़ी तक आनुवन्षिक विभिनताइं बढ़ती जाती हैं। विकास प्रक्रिया के लिए विभिनताएं बहुत महत्पूं हैं। सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संख्षेप में दोहराएं। घटनाओं का अनुक्रम जिसके द्वारा एक कुछिका अपने जीनोम का दुईकुणन कोशिका के अन्डे संखटकों का संशलेशन करती है और अंत में दो संतती कोशिकाओं में विभाजन करती है कोशिका चक्र कहलाता है। कोशिका चक्र के दो मोल प्रावस्थाओं में विभाजित किया जाता है अंत्रावस्था और M प्रावस्था या सूत्री विभाजन M प्रावस्था उस प्रावस्था को व्यक्ति करती है जब वास्तविक कोशिका विभाजन या सूत्री विभाजन होता है और अंत्रावस्था दो क्रमिक M प्रावस्थाओं के बीच की अवस्था को व्यक्ति करती है अंत्रावस्था को आगे तीन प्रवस्थाओं में विभाजित किया गया है G1 प्रवस्था, S प्रवस्था, G2 प्रवस्था M प्रवस्था या सूत्री विभाजन को निम्न चार चर्णों में विभाजित किया गया है पूर्वावस्था, मध्यावस्था, पश्चावस्था और अंत्यावस्था सूत्री विभाजन में साधनणत्या, समान आनुवन्शिक अभियवाली दुई गुनित संत्यती कोशिकाएं बनती हैं बहु कोशिके जीवों की वृध्धी सूत्री विभाजन के कारण होती है। अर्ध सूत्री विभाजन विशिष्ट प्रकार का कोशिका विभाजन है जिसके द्वारा बनने वाली अगुनित संतती कोशिकाओं में गुन सूत्रों की संख्या आधी हो जाती है। अर्द सूत्री विभाजन में केंद्रक और कोशिका विभाजन के दो अनुक्रमिक चक्र शामिल होते हैं, जिसे अर्द सूत्री एक और अर्द सूत्री दो कहते हैं, लेकिन DNA प्रती कृती करण का केवल एक चक्र पून होता है. अर्द सूत्री एक में पूर्वावस्था एक, मध्यावस्था एक, पश्चावस्था एक और अन्त्यावस्था एक शामिल है, जबकि अर्द सूत्री दो में पूर्वावस्था दो, मध्यावस्था दो, पश्चावस्था दो और अन्त्यावस्था दो शामिल है. गुण सूत्रों के व्यवहार के आधार पर पूर्वावस्था एक को पांच प्रवस्थाओं में उप विभाजित किया गया है अर्थाद तनुपट्टे, युक्मपट्टे, स्थूलपट्टे, दूईपट्टे और पारगदीक्रम स्थूलपट्टे प्रवस्था के तौरान विनिमय होता है अर्ध सूत्री विभाजन से जीवधारियों की जनसंख्या में एक पीड़ी से दूसरी पीड़ी तक अनुवन्शिक विभिनताएं बढ़ती जाती हैं